तुझे भी हैट्स चाहिए और तेरे भाई को भी हैट्स चाहिए अब किसका हैट्स गिरेगा किसे पता हैट्स गिरेगा या तो टेल्स गिरेगा टेल्स नहीं गिरा तो हैट्स जरूर गिरेगा अरे हैट्स गिरा चलिए मैं तुम्हारे पैर पढ़ता हूं चलिए सुनो रहे यह कह रहा है मैं पैर पढ़ता हूं हर एक धन्दे में कोई नो कोई प्रॉब्लम्स जुरूर है कई प्रॉब्लम्स है एना और इन में से सबसे बड़ी प्रॉब्लम्स तू है रड़के लोग बोलते हैं भाई इसे प्रॉब्लम है इसके भाई को प्रॉब्लम है आपकी जान जा सकती है और मुझे मारने के लिए डेविड आराई ये सुनते ही मेरे दिल और धिमाग में खुन खौल उड़ता है, पिछले पांच साल से तू और तेरा भाई मुझे मारने के लिए ट्राइ करते, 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 ठक चुके हो, अब तक, देरे और मेरे बीच में, जो प्राब्लम थी, वो थी प्रॉपर्टी, ये वरना, तू क्या कर लेगा? अपने टट्कों के साथ मिलके मुझे मारेगा? ए, तेरे और तेरे भाई में टेर्ड किलोमेटर का फर्क है, और तेरे भाई और चाकू के बीच में टेर्ड इंच का फर्क है, जानता है, ये लोग आधी एकर जमीन के लिए एक दुस्तर को काट और फिर तू मुझे मारने आएगा, अच्छा आफर है, यूज कर ले, क्योंकि दोस्त की बजाए, दुश्मन अच्छा होता है, और तू मेरा बेस्ट दुश्मन है रे, तू भी खेलता रहा है, मैं भी खेलता हूँ, हाँ? लुपी खंस चल्द नुए, सुद्धे वक प्लूचा करें कृए, जल्ली हूँ भाए, मुझे बकुटर बरॉट्ममिठे ले, भाई, department काट सब्सृइन करें, बुच्यका अच्छा करक के सपाए, देठेक, कतर आरीये, अच्छा जयूतस्त, सब्सक्क्रिश्मन अच्यक् मुच जो बाई दाले गा बाई, बाई, बाई मुच जो वो ऑाई. मुच जो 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 स्ट जो जो से घ्ट जो जो स स Means मूर्थी जाकर उसे बोल दे लड़की तुझे पतन नहीं करती है यहां रुकने का कोई फाइदा नहीं उसे समझा दे जा भाइ आप जैसा सोच रहे हो वैसा वो लड़का नहीं है भाइ परेशान करनी नहीं आया और नाहीं परेशान होने के मूड में हो उसे बाहर आने के लिए बोल उसके बस शकल देखनी है मुझे बाई साब, वो मेरी बात नहीं मान रहा, बोल रहा है शीवा को देखकर ही जाएगा यहाँ कोई फर्जडे फर्शो चल रहा है जो देखने की जिद कर रही है अगर इसने शीवा को नहीं देखा, तो हनुमान की तरह लंका जला देगा चेक यह लो बेटी, थांक यह वानटी तो ही लो देखो उकल बाहर इतने पंगे चल रहा है और अंदर यह चेस खेल रहा है चेक मेट, मैं जीद गई भया, मैं जीद गई नहीं, मेरा भाई जीद गया पापा, आपने बात की? बात की उससे, पर वो नहीं जा रहा है, तुझे देखने के बाद ही जाएगा ठीक है, मैं मिल लेता हूँ पापा भया, उससे देखना ज़रूरी नहीं है, मैंने कहा ना पसनने लिए वो चुपकर दू, इस प्राब्लम का, ये कोई समाधान थोड़ी ना हुआ बेटा, तुब बाहर जाके उससे बात कर गया है भया रुको, मैं जाके बात कर गयाता हूँ जब भी गाव में आता है, कुछ ना कुछ गडबर जरूर करता है भोला है इसका पाप सुना है, खुनी है ये डेविड उसके मंगेतोर को उठालाया और शादी रोकती उसकी अरे, अगर इसके घर में ऐसा कुछ होता या शादी रोकती तो इससे पता चलता बेटा, हाँ पापा, संभल कर बात करना है, ठीक है आ गया, इससे जुबान लड़ाएंगे तो अपना ही नुकसान होगा कैसे हो? इससे अच्छा चूफी रह जाते है मामा, काव्या के शादी ये सुना था, हो रही है क्या? अच्छा, वो किसे से प्यार करती है, ये सच है? मामा, जिन्दगी एक बोट की तरह है, उसे जो चला सकता है, बोट उसे के पास रहनी चाहिए, समझे? मुझे चिड़ाना छोड़ दे, तुससे मिलने के लिए तिरह जीजा आया है, उससे मिल ले, जा ओके, आप शान्त हो जाइए, ओके? ए शिवा, तुने मुझे से जैसे बात की, उससे मत करना, उधरी रुक, जो कहना है वही से बोल, सुन सकता हूं, सुन सकता हूं ओ मामा, पंच, मैं, एकदम सॉफ्टली बात करूँगा हुआ हुआ है जा तुझे बस देखना चाहता था, जा डेविड सर, मैं आपसे थोड़ा बात करना चाहता हूं गाओं मैं आपके बारे में पूछता अचकी, सुचा बात करके कुछ फाइदा नहीं है इसलिए लड़की को उठा लिया, कुछ गल्ती हो गई हो तो सॉरी मैं कौन हूँ, तुझे चाहूँ, तो अभी इसी वक्त बता सकता हूँ लेकिन वक्त सही नहीं है, पर एक दिन तुझे मेरे बारे में अंदाजा हो जाएगा फिलाल तो जा हीरो सर कौन? आप हो, अपनी मंगेतर का बलिदान दे रहे हो, तो आप फिरो ही हो गए ना? उसे तो मार देना चाहिए था, जाने क्यों दिया? जंगल में शेर को देखकर सांसे धंगे देगी, और घर में आके बिल्ली को बारने की बात करता है बिल्ली है ये, इसे मारना कोई बड़ी बात नहीं, समय आने पर देख लेंगे शीवा, तो ने मेरे साथ ऐसा क्यों किया? जंगल दिए? लला दिदी, में मच आनां दो डिदी। मारना दिदी, मैंने शेलवा से बात की है दिदी उससे ना मैंने शॉरी बोल दिदी। सुरी बोलती है उस दिन वह बात करने के हालत में था लेकिन पकड़ी है न उससे यह अब तक सुधरा नहीं जाकर क्या होगा इसका चुटे वहां कुछ भी नहीं है तू आजा आजा कुछ भी नहीं आजा मैं गया था चल पूरा पीजा रग दें यहां चल अब सोजा चल तुम भी सोजा पता नहीं कितने साल मालाओं को सोचके बढ़ बढ़ाता रहेगा सुपह उठके पहले मंदिर जाएंगे तमेव माताचा पिता तमेव तमेव बंदुष्य सका तमेव तमेव विद्या तर्वडं तमेव सर्वं मं देव देव मूकं करोती वाचालं पंगू लंग्यते गिरीम यतिकृपातम हम वंदे परमानन्द मादवं आज वो एक बहुत बड़ा क्रिमिनल लॉयर है और एक समय में वो खुद बहुत बड़ा क्रिमिनल था वो जिस लड़की से प्यार करता था हम सब दोस्तों ने मिलकर उससे उसकी शादी करा दी उसके बाद से वो फैमली वाला आदमी बन गया है पर ये बता तू सब की शादी करवाता फिरता है खुद क्यों नहीं किसी लड़की से प्यार कर लेता है ब़ो कि आसे खळवाऄ रहा है मेरा बच्चा प्यार तो करी रहा है पर मुंबई की किसी सुन्दर किसी सेट की लड़की से ही शादी करना सेट की लड़की अपने को जमे के नीज़ पाप एंपने गाओं की लड़कीँ है न एक दम लड़्डू जैसी प्या लड़्डू हमारे जमाने की सभी लड़्डु वर्भी आज के जमाने में बूंदी हो गई है दरसल मैं यह बोलना चाहता हूं कि अगर तो मुंबई से लड़की लेकर आएगा तो तेरी माँ उस लड़की को जेल सकती है पर गाउं की लड़कियों को नतौर तरीका आता है बात चीताती है आज की डेट में गाउं की ओरते जो गालियां देती है ना वो तुम्हारी मा की क्रिटिविटी है मिस्टर रत्नम आपको ज्यादा नहीं बोल रहे हो नहीं मिस्टर शिवा मेरे बोलने का मतलब है कि अपने बीच में जो आर्ग्योमेंट और जज्जमेंट हो रही है वो समझ ठीक है तेरी बहन की शादी होती तेरी भी शादी हो जानी चाहिए अठीक है अच्छा मेरी बात सुन शिवा अंदर हम दोनों ऐसे फ्रेंड्स की तरह रहेंगे दूसरों के सामने तुम मेरी मत सुना बिल्कुल कड़क बनके रहना नहीं तो नज़र लग जाएगी घर बार में चक्कर लगाने की ज़रूद नहीं है नहीं तो तुम्हारे दात मिकाल दूगा हमाज गया ना ठीक जल निकल आभी अहां जारू दाटक क्या कर रहा है निकल यहाँ से मुझे कोई फ्रेंड नहीं चाहिए वह बेटा बना रहा है वहीं बहुत है निकल यहां से पहले चाय तो पिला दें मुझे अ देखना क्या ले आया यह परावा कुट दाला का छोड़ दिया यहां भाईया ऐसा क्यों कि आपने साथ ही था वह मेरा छोड़ दो क्या चाय पिलाता तो चला जाता ठीक है इसे लिए जाकर दूर फेक कर आओ जाओ जाओ ना वह फेक देंगे दक्टर था विचारा अब पागल हो गया है गाओं से गए दस दिन हो गए तुमको कहा गये थे एक और चाय दे भाई भाई एक और चाय देता है शिवा कहां कहां नहीं ढूंडा तुम्हें कहां गायब हो गय थे गाड़ी में फूल चड़ाने के लिए आदमी चाहिये थे उसे गदे के तरह काम करवाया फिर एक फूटी कौड़ी भी नहीं दी खाने के लिए पैसा मांगा तो मुझे मारने लगे यह देख भाप रहे होस्पिटल जाने के लिए पांच रुपे नहीं है बस वाला पैसान का था उस पर चड़के आ गया तुम भी ना चलो पहले इतना काफी है देख लूँगा बाई बैठो ना बैठो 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 सबसे पहले अस्पिटाल जाना समझ गए ना बाद में सीधे सलून जाना और बाल कटवा लेना घर पे बहन की शादी है बेबी की शादी है और तुम्हारे लिए नए कपड़े लेकर रखें अब तु लाद में स्वेलब तुम्हारे लेकर बाल की शादी शादी है शीवा शीवा चलो इधर आओ मारूंगे तुम्हें इधर आओ मामा क्या है… बोलो मामा मैं मेरी एक हेल्प करोगे miami कैसी हेल्प मामा मामा तुम सब कि unintended करवाते हो न मामा मेरी भी करवा दो ना मामा क्या शादी तुछ शादी करनी है है हु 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 flu प्लीज मामा ठीक है ठीक है तुम रोव मत रोना मत कल सुभा बड़े मंदिर में शादी होगी ठीक है अपने मम्मी को बोल देना ज़ा लगता है जहां पहुचना था वहां पहुच गये यह देखो क्या बात है गाव का सरपंच भी सायरन की गाड़े लेके गुद्धा है यह यह गाड़ी का रजिस्ट्रेशन देखना पिन 59 मदुराई की गाड़ी है अंदर शायद कोई मंतरी आया है डर रहा है क्या तू डरूं दो लड़के घर में घुसका सारी अटों को ले गए कि रहां बहुत खुश नशीब है कि आपकी शादी देंगे बहुत धन्य वार्ण हैया हमें शुक्रिया क्यों करें हैं हां अशिरबाद दीजिये यह हमारी खुशी का दिन है अशिरबाद दीजिए रहा है अब तो नहीं बचेगा तुम खुश हो माबाप की खुशियों में ही बच्चों की खुशी होती है उन खुशियों को पाने के लिए तुम लोगों को बस अपनी सोच बदल नहीं थी कहां आकर क्या बात कर रही हो क्या करेगा तू हम सब लोग को अंदर डलवा देगा क्या नहीं तो गुंडों सो पिटवाएगा इतन अच्छा सुन जब माता पिता अपने बच्चों की शादी करवाते हैं वो इंटर्टेन्मेंट होता है हर किसी के घर में होता है लेकिन जब बच्चे अपने माता पिता की शादी करवाते हैं वो वरदान होता है ऐसा करवाना पुन्य का काम है जो तुझे नहीं मिला वो पर अब मैं ऐसा बिल्कुल नहीं सोचता हूं तुकिसी को भी ठागर के लिया मैं देख लूँगा ऐसा क्या अपने पापा पर भरोसा कर मैं बहुत अच्छी गाड़ी चला लेता हूं तो इसे डाउस में क्यों देख रहा है बताई से मैं कैसी गाड़ी चलाता हूं सिर्फ ज अब बापी मामा ममी रो रही है दो दन से खाना नहीं काई दादाजी का भी बुरा हाल है वो बीमार होते जा रहे हैं होगा यह तक कि दादी साथ साल की उमर में चल बसी दादा को पहले किसी से प्यार हुआ था और ममी चाहती थी कि दादा की उनसे शादी करा दे आज 20 साल लेकिन उनके घर वाले दादाजी से उनके शादी कराने के लिए तयाद नहीं है मामा दादाजी किसे शादी करा दो प्लीज बीबी जाओ अपनी मार के पास जाओ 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 बाई बेटा आप जाए मैं आए हाँ चोटे मैं भूल गया था वह बगल में चंदू की दुकान है उसे कबड के पैसे देने हैं ठीक है मैं जरा उपर जा रहा हूं टीवी का ओर्डर देना है ठीक है पपा और बरतन की दुकान पर जाना है जल्दी आ जाना ठीक है हुआ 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 है वह कवर्ड घर पे उतारो या फिर बाहर ही रख दो ने ने घर पी उतारेका तो बेटा रहा है कल सुबह घर पर पहुंचा दूंग ओके थैंक्स जी बैए कि अ कि अ कि अ कि अ कि अ कि अ हुआ हुआ है कि अ पापा मैं जाकर मन्नु को चोटे क्या पापा तुमने क्या बता है कहां जा रहे हो मैं मन्नु को देखने जा रहा था पापा ठीक है जाओ पर संभल कर जाना ठीक है पापा उस दिन वो अपने घर पर आकर चिलाकर लडाई करके जाता तब तो फिर ठीक है चलता था पर उसने उस दिन ऐसा कुछ भी नहीं किया उसने सिर्फ अपने बेटे शीवा को एक बार देखा उसके बाद साइलेंटली वहां से चला गया यही बात मेरे दिमाग में घूम रही है आज बीच रास्ते पर एक आदमी को काट रहे थे उसकी शकल कैसे थी पता है मुझे उसकी आखों में गुस्सा नजर आया वही गु हम सब मंदिर जाके पूजा करेंगे जरूरत पड़ी तो ऐसा धागा बांदेंगे फिर कुछ गलत नहीं होगा यह तो क्यों फाल्दू कुछ भी सोचता है पर पापा को पुरा विश्वास ही कि मैं कोई गलत कम नहीं करता और पापा की दरा मा भी मुझे पर विश्वास करती है अरे शादे की तयारी तो आपने शुरू कर दी पर आप ही नहीं मिल रहे हो हमें कुछ काम हो तो हमें भी जरूर बताएगा क्यों भाई गाउं की सारी शादियों का पूरा काम मैं ही करता हूँ ये मेरी बेटी की शादी है और इस घर का पहला शुबकार्य है मैं ही पूरा काम करूँगा समझ गए तुम शादी में आकर सिर्फ खाओगे और आशिरवाद दोगे आप अपने पूरी फैमली के जाथ आएगा वह बहुत भाई हम भी जरूरा आएगे आज़ी नमस्ते है तो भी जरूरा आएगा थी नमस्ते है अरे भाई देख क्या रहे हैं गुलाब जल बढ़िए चीकिए अंदर नहीं आँगा आप खाना खाकर जाएगा खाने के पैसे नहीं लेंगे तो जाके कहीं मर्चा मेरी इज़्जत नहीं हो दिवाद नहीं आथा तो फिर भूल जा इज़्जत मान मर्यादा तुझे मिल गए समझ लें घड़ी मैसी बाते क्यों कर रहा है किया बात है तेरा यहां पर पीकर मच मच कर रहा है तुझ जरह जाकर देख उसे शिवा यहां रखिये तुने यहां सब तरी इज़त करते हैं चलो पकवास मत कर सुनिये जी सुनिये ना तुम इतना पैनिक्ड के हो बेटी भाग गई क्या तुम्हारे साथ रहूंगा ते यहां उसे चोड़ो शादी का महौल है सारे फ्रेंड्स आज मौज मस्ती की सोच रहे होंगे क्यों है ना अंकल आपको तो सब कुछ पता ही है एक बियर दो बियर कॉर्टर हाफ फुल चिकन सिस्टीफा सिगरेट पकेट यह सब ले ले ठोड़ा कम पढ़ेगा क्यों रूम बुक करना है क्या कल स द्रू मुझ परेटा कर बीज़ें अजिसे हैं आरहाओ उरु हूं अरे भाया बाल कटवा दिया क्यों तो सबसके पहले उसकी शादी होगी फिर उनके चोटे बहीं शिवा की शादी होगी ओके ना बहुत बढ़ी कर ले कर ले कर ले कर ले कर ले मुर्गा ए मुर्गा रुग्जा मैं भी आ रहा हूं क्या करें टूड़ा मेरे कामा जाए है सबस्क्राइब करें सबके है जल्दी बहुत अचार्ण चल जल्दी कर देख लुक्त दिता चलो जिए जाला हूँ है अरे भाई तफसे लाइं खला हूँ मैं उमक का और उस अरे पहले हुआ तो ग॥ंटे हो गावगे पितरो प्रेस जबेव रहा हुआ अच्छा सर्कल के वैंच उप पे आज़ा जाओ सब्सक्राइब गलती से किर गया है जरा वह कैस्ट देतो है अरे देखिया रहे हो क्या जरा उठा दो ना कि अधिया है यह क्या है दो बोला था ना भाई दो फूल लिया था आते समय ने धक्का मारके गिरा दिया काने वो वो बुलू शट वाला है ना वो बोतल थोड़ी सौरी भी नहीं बूला और चला गया अरे यह क्या है पीर थंड़ा मागा था उसने ओमलेट थंड़ा दे दिया खाली बोटल चाहिए जैसी यह बोटल खाली होंगी बता दूंगा आरे इसे पांच रुपे चाहिए यार ये बोटल गिरा के सौरी तक नहीं बोला तूने तेरी तर पूल्स बोश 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 बो यहां क्या कर रहा है इडियाट्स एब यह तेरी सारी हमें नहीं चाहिए बोतल इसने फुरिये तो सारी भी यह वह बोले लाता हूं आपको जितना सारी चाहिए मैं बोल देता हूं अरे सारी क्यों बोल रहा है इसे तुछ गधा कहीं का पीके नौटेंगी बूलिये बॉस सुनो भाई फोन करके किसी को कुछ बोलो मत कोई बड़ा सीन नहीं हुआ है यहां हो अरे उनको लेकर आँ यहां बोलो भाई कौन सी बोतल चाहिए कौन सा प्रेंड चाहिए चलो आओ मार्केट में जाना होगा चाला हमारे सारी यार यह तो डेविट का एडिया है मन्नो कुछ भी हो जाए बहन के शादी नहीं रोखनी चाहिए ठीक है क्यों भाई तेरे एरिया का वाइन शॉप बंद है क्या नहीं ऐसे यह फंक्शन था क्या शादी हाँ दोस्त की जी हाँ गाओ के सारी शादीयों को रोक कर तू अपने दोस्त के शादी करवा रहा है वो दोनों प्यार करते हैं दोनों के घरवाले भी मानगे और अब वो दोनों शादी कर रहे हैं और हम सारे दोस्त लोग पीने के लिए बैठे थे इसने अपनी पूरी बोटल तोड़ दी और सॉरी भी नहीं बोला भाई बहुत स्याणा बन रहा था यह तो मैं दारू लेके देता हूं कौन है क्या है देखता भी नहीं हां करें भी होश्यारी करता है कि इस पर क्या लिखा विखा है अमसे जूट बोल रहा था है तो कि आघर के शादी है हैं नहीं देरी है क्यों शिवा नम का प्रेंड ही होसकता हाँ हमारा शिवा नम का इसके घर की शाधी में गए थे वही है यह यह इस यूदो पीने के लिए कहा बैठे थे मेनूर सरकल के इस मंडप में अपने आदमियों को भेज मुझे जानना है आखिर शादी किसकी है अब तक तो मैंने कुछ सोचा नहीं था तुने बोल दिया है आप नहीं रुकोंगा मैंने क्या बोला रुक्चा मनी मंडप में जाके चार लोगों को काट डाल भाट करकर सुचा लेते हैं मेरी बात सुनीया टेविट भाई एक मैंने डेविट प्लीज आप मेरी स्यदियुंगा तेरा और मेरा लेना देना है ना उतना ही बहत है मेरी गलती है ना डेविड भाई आप कुछ भी बोलो मैं करता हूँ ना पर मंडप में कुछ मत करना मुझे जो करना है कर लो कुछ भी कर लो मेरे साथ भाई कोई लड़की है क्या कि हम तेरे साथ कुछ भी कर लें आप बोलो डेविड भाई मैं क्या करूँ मुझे अभी इसी वक्ट शादी करनी है तो इसमें मैं क्या करूँ हमारे भाई को ले जाना है मैंगल सुथ पैना के शादी करा दे समझा और उसके बाद आनीमून पे बेज़ दे आपके लिए मैं कुछ भी कर सकता हूँ और घरवालों को कुछ हुआ तो भी कुछ भी कर सकता हूँ क्या है हसके बोल रहा हूँ सीरियसली करके दिखाओंगा समझे क्या करेगा तू क्या करेगा तू आपके लिए कुछ भी करूँगा डेविड भाई आप बोलो न मुझे क्या करना होगा तुने मेरी शादी रोकी थी ना, मैं अभी शादी करना चाहता हूँ, जा और जाके लड़की ले के आ, मैं वेट करता हूँ ठीके भाई, लड़की कोने बता दो मैं उससे बात करता हूँ यही है लड़की और इसकी दो मेहने बाद शादी है मैं लड़की से प्यार करता हूँ जा इसे उठा कर लिया पहले बता देते डेविड भाई ठीक है लड़की उठाने के बाद फून करता हूँ बताये कहा नहीं जाके पहले उसे उठा इसे उठाने के बाद तु बस अच्छा बॉस हाथ में जो कड़ा पहनते हैं वही लोग सिर्फ मारते हैं धागा पहने वाले मार नहीं सकते हैं जा जा पहले तु जिन्दा लोटता है क्या ये देखते हैं किसे उठाने जा रहा है पता है तुझे मदुराई मडिवासन की लड़की जो उस गाव में पैर अगर कवीदा कुछ पूछे की तो कोई बहाना बनाते मंडप में कोई भी प्रॉब्लम हो तो सीधे मुझे फोन करना ये तो क्या बोल रहा है यार तेरा जाना जरूरी है हम उसे रोक नहीं सकते क्या शादी के माहुन में कोई गडबन नहीं चाहिए और इसलिए मैं राजी हो गया है जो बोला है वो कर जो करना है कर जा है बाइसाब मदुराई के लिए बस कहां से मिलेगी आज मुरत का दिन है वह देखो लाश्ट बस निकलने वाली है जल्दी जाओ यह यह चलता हूँ वहां संबल के जाना मुणराई बस स्टेंड पे तुम मेरा ही मज्द कोडार है भ ferry मध्रय में क्या फिमस है अरे पूरा मध्र एबद्रही फिमस है वो नहीं भाई मदुराई में और क्या फेमस है मदुराई बोले तो मार काट मदुराई बोले तो गुण्डागर्दी मदुराई बोले तो जगडा मदुराई बोले तो लफडा मदुराई बोले तो मेरा भाई मनी वासाम फेमस है भाई नमस्ते भाई मैं उधर बैठ जाओं क्या अरे भाई कैसा है तू मैं ठीक हूँ तू कैसे मैं बिल्कुल ठीक हूँ भाई साली का जनम दिन है तो मैं शादी पे नहीं आ पाऊंगा हा लेकिन जैसी उनकी शादी हो जाएंगी उनको घर पे दावत के लिए बुला लूँगा बुरा मत पानना भाई है अच्छा चल ठीक है मैं मदुराई आया हूँ तू कहा है तू मदुराई में है क्या वहाँ बेहन की शादी है और तू यहां मदुराई में क्या कर रहा है सुन भाई मदुराई में तू कहां पर है माटदावनी के बस्टैंड पर भाई आस पास में देख ले उसी के बैनर होगे उसी के बड़े-बड़े होटिंग भी लगे होगे ऐसी कोई जगा निये जा उसके पोटो नहों भाई जरा संबल गया उसके घर से लड़की तो दूर तू पैन भी नहीं उटा सकता यार ठीक है तू जो बोल रहा है मैं समझ गया पर मेरे हालात को भी जरा समझ कल मेरी बहन की शादी होने वाली है मैं मेरी बहर के शादी नहीं देख पा रहा हूँ यार मेरी वज़े से उसकी शादी रुखनी नी चाहिए यह मैं चाहता हूँ तु मेरी एक छोटी से हेल्प करेगा मुझे उस मंदरी की बेटी से मिलना है और फोटो लेना है उसका बाकि सब मैं देख लूँगा उसके साथ फोटो लेना है अच्छा ठीक है भाई उसके घर का ड्राइवर मेरा दोस्त है तो मैं उससे बात करता हूँ लेकिन अगर कल को तुब फस गया ना तो मेरा नाम मत लेना भाई जल्दी से फोन करना यह कल का पेपर है आज का भी तक आया नहीं आ रहा है आज की नीज मुझे पता है कल की नीज मुझे देखनी है कि मन्नु शिवा कहां कायब हो गया कब से फोन कर रहा हूं फोन ही नहीं उठा रहा यहीं कहीं होगा किचन में शायद लोगों को खाना परुस्रा हो चोड़ू आनी मैं तुझे सब काम का ठेका तुम ही ने ले रखाए क्या वह क्या करेगा उसे भेज जल्दी ठीक है ठीक ह हां हां तो नमस्ते सुनिय जी शीवा कहा रहे गया कल रात से वह गायब है तू इतना क्यों डरी है इतना सारा काम है कहीं न कहीं होगा बेचारा आज आएगा वह आज आएगा तुम जाओ जाकर काम देखो हैं देखो वह पड़्डी चीप लागे जाओ रुक्या में आई हाँ हाई फ्रेंज आज हमारे कॉलेज के स्टुडेंट और मदुराई के प्रख्यात मनिवासम के एकलौती प्यारी बेटी भारती मनिवासम आज हमारे लिए एक कविता सुनाने जारी है अरे तालिया क्यों नहीं बज़ा रहे हैं सुनते हैं फ्रेंज प्लीज अजाने ना यह बोल पाएगी मुझे तो तेंचन हो रही है तो यह आ है किसी से नहीं जुड़ा आप नहीं क्या है दोई अनल 55 किसी से नहीं चिला रही है चलो यह से अरे नहीं माग़े पुझे आ गए मैंने पहले ही कहा था स्टेज पर माइक के सामने बुलना इतना असान नहीं है इसे लगा एड्रेस बताने जितना असान है इसके लिए गर्स चाहिए होते हैं अगर तुने अपने पापा की तरह वाइट शर्ट पेंट पहना होता न तो माइक भी शर्माता है पॉलिटिशन के पास तो यह माइक शर्माता है और हमारे सामने इतना आ रहा है रूकिये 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 हाई फ्रेंड्स यहाँ पर अंग्रेजी गाने पर नाचा तो आपने बहुत एंजॉई किया हाँ मुझे पता है जिन्होंने यह डांस किया काफी अच्छा किया लेकिन यहाँ पर एक गाउं की लड़की है और हमारे मदुराई की है और इसका नाम है भारती और आज यह भारत कि हमारे भारत के बारे में कविता सुनाने जा रही है तो आप सुनोगे आप सुनोगे अच्छे से पड़ेगी तो हम जरूर सुनेंगे एक मौका तो दो खुश हो जाओगे जोस्तों सही है ना थैंक्यू अरे चलो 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 शुरू करो यहां मैं स्टाट करूं कोई भी न कर सका हम भारतियों पर राज हम अल दो बेस्ट चुप के इसे क्या कहा तू ही है तू ही है तेरे खावों के जगा खुश हो सांसों में रादो बातों में भर गया तेरे सादरी इसे ही तो ही सारे खाव इसे दिल में जोती दवे तू ही मेरे हमों हरालों के तुनी क्यों है तू है कहां गया वो फोन पर बात करते हुए बाहर चला गया अपने बर्दे पे भी मैंने इतने क्लाप्स नहीं सुने थे ए मन्नू कोई प्रॉब्लम तो नहीं है लफड़ा तो कुछ नहीं है ममें पापा को तो संभाल लिया है पर कविता का क्या यार कैसे भी करके संभाल मैं उस लड़की से मिल चुका हूं और उसके सेलफी लेके आ रहा हूं ला ला मुझे फोन दे हैलो भाईया है अरे कवी अरे कैसी हो दुलनिया वह सब छोड़ तो कहां पर है कोई बड़ी प्रॉब्लम है क्या क्या नहीं ऐसा कुछ नहीं है आखिर वो है कौन वो तेरा हाथ पकड़के ले जा रहा था और तू इतनी खुश हो रही थी मेरा लव भाई बस आई रहा है ना शादी के लिए रेडी हो जाओ जल्दी आजाना अरे थोड़ी दिर में पहुंचाओंगा प्रॉमिस तुम्हें पता है अभी वो क्या कर रहा है प्लान बना रहा है जा के रही है और नहीं तो क्या मदुराय के मनीवासन की रड़की को उठाना आस एक और बात बदाऊं पता है अभी वो यहां कर मुझ से क्या कहेगा I love you very much यहीं दो क्या करने वाली है भागने वाली हूं भागने वाली है अभी नहीं बाबा उसने मुझ से दो महीने इंतजार करवाया ना आदा गुंटा तो मेरा भी बनता है सेलफी अरे यार औरेड़ी इससे सब पागल समझते हैं हम इसके साथ रहेंगे तो हमें भी पागल समझेंगे हमें से दूरे रहना चाहिए कि दूरे प्यावा हमें से दूरे यार और लिया हमें जूर। कि अगर कि अगर कि अगर कि कि अगर कि मुझे दें दें दूप आप रहे हो यह यह समय दरो मत मैं नॉर्मल इंसान हूँ तुम भेडर रही हो दरना चाहिए मैं मिनिस्टर की वाइफ हुना डरना मत ऐसा जब मैं बोलूगी ना तब मत डरना मिनिस्टर की वाइफ हुना इसलिए डर रहे हैं आप जाहिए अच्छा है ना बोलो बहुत अच्छा है अरे सुनो तो मेरे बेटी भी बस आने ही वाली है भरती सुनो तो पैटी वन फॉत प्रेजी हो आजाओ इसका डिसाइन देखो कितना बढ़िया है ना और यह वाला देखो तो यह वाला देखो वाट कंए ओके और जब यहां आए थी तो मुझे देंके सब डर रहे थे मिनिस्टर की वाइब जो हूं मुझे बहुत मजा आया वन फोटो प्लीज फोटो और आगे रहें पानी पीओगी नहीं ओकि अब बताओ तुम्हारे अंदर इतनी डेरिंग कहां से आगी हों अभी डर लग रहें मुझे तुम्हारी आखें और तुम्हारी जुँआ आधा सचतो बता रहें पूरी सच्छा ही बताओ वो तुम्हारे साथ मेरे साथ नहीं तुम्हारे साथ अा जो किया दो हाउ बहुत अच्छा था від 대त्र मेरा फैन हो गया तुम्हारा एक फोटो के साथ तुम लाइफ लोंग जी पाओं-ग्ये तो चार पाच फोटो ले ता उससे देख लहुगा ब tast यह सब नहीं हो सकता, हम दोनों साथ मिलकर एक आलबम बनाते हैं, टेक इट टेक इट, टेक इट कहा, तू क्या वहाँ एडली सामाट पारसा लेने गया था जो ऐसी बगवास कर रही है वो अपनी मम्मी को बताने के लिए गई है, क्या मम्मी को बता कर भागने वाली है, अरे उसका स्कुरू डिला है क्या मम्मी मम्मी, मैंने अपसे कहा था न, मुझे किसी से प्यार हो गया है, वो लड़का यहीं पर है, मैं उसके साथ भागने वाली हूँ क्या कह रही हो जिसके गाल में डिंपल पड़ते हैं यह वही रड़का है कहां है वहां अच्छा देखता है हाइए और भाग रही है तो ठीक है पर जाके पहले दादी को बता है अरे सुनो मैंने तुमसे बड़ा हार मांगा था कहां है सर गाव में नहीं है उनकी माँ है आजाइए नमस्ते माजी मेरी बेटी के शादे होने वाली है उसी का निमंतरन देने आया हूं ऐसा क्या आईएगा ज़रूर निमंतरन देने आये हो जी मेरी पोती भागने वाली है तो मुझे लगा कि आप लोग उसे बच्चाने आये हो इसके साथ हूं अ कि तुम्हारे घर पर सब नॉर्मल है नॉर्मल है पुढ़ी के वज़य से सब की जान जाने वाली है तुम सब कह रहे हो काओ के सारो लोग निता जी के साथ गए हैं मौका देखकर वो घर में गुज़ गया जो मन में आए करो जा अच्यार देरे और इससे नहीं छोड़ेंगा है सब लोग मेरे पीछे आओ अपने निता जी की लड़की को लेकर भागने वाला अंदर बैठा है अब रुको भाई मुझे लेगा वह बुटी सठीया गई है और बकवास कर रही है उसके बाद देखा वह लड़की भी तयार है भाई ए रुक चा उसका गला ही काट देते हैं घर के अंदर कुछ भी नहीं बाहर निकलने दो फिर जो मन करे करना यह थोड़ी होता है आज उसे जान से मार देंगे यहां नहीं जा बाहर जा चलो चले बारती हां एक बिनिट दादी यह पैन दोगी क्या मेरी पोती को तू भगा के ले जा रहा है और पैन की इजाज़त मांग रहा है नाइस पैन चलो चलो अब चलते हैं बारती वह इतना बहादुर है तुझे सामने के दर्वाजे से लेके जाएगा नहीं होता ना तो वह घर पर भी नहीं आता बाई नाटा क्या हुआ चलो चले चलो क्या हुआ सुनो पहले हमें एक सिल्फी ले लेते हैं यह तो सेल्फी खीच रहा है यह भाई बोल डेविट की लोगों ने अपना कारेकरम चालू कर दिया है उसके दो आदमी यहां पीकर आए और सेल्वा भाई को बेकार में पिटना चालू कर दिया बहुत गलत हो रहा यार मुझे क्यों मारा तुमने हैं एक मिनिटा यहीं रुको क्या हुआ शादी तो नहीं रुकी ना शादी अच्छी तरीके से चल रही है पर पापा को थोड़ा बद कुछ पता चल गया है देख मुझे लगता है कि अब तेरहों से बात करना बहुत ज़रूरी है अरे मनु सुन कैसे हैं मैं ठीको आप जाकर खाना करें देखो मेरा बेटा जहां भी जाता है जो कुछ भी करता है वह मुझे बोल करी करता है लेकिन इस बार मुझे बिना कुछ कई गया है वह भी अपनी बैन की शादी बीच में छोड़कर गया है मुझे पूरा विश्वास है कि कोई कर अपना काम करें उसके बाद वो मुझे फोन करें मैं बात कर लूँगा उससे मन्नू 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 यहां काम बस खत्म होने वाला है कि अपन बार मुझे मैं अपना काम काम यहाँ डिना काम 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 मन्नू फस्क्ता बार काम काम बार वो मुझे ओना वो इंविया है आप कर दो Hahn ओंच रेAA थाराएब। टृषट अ जम्हें तो गूछक रो चुम कि श Сबाल थाराएब। श्हाःब। जब। wornā जज स्बख़ Um जो ओखिस्टी अशे शुमुमुमुमुम है – जब। रुकावट के लिए खेट था अभी आओ देखता हूं कर देखता हुआ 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 है हुआ है कर दो कर दो कर दो कर दो क्या बात करें वह अपने लोगों को पटक पटक के मार रहा है कैसे मार रहा है अरे वह अपने लोगों को दुलाई कर रहा है कर दो कर दो नमस्ते भाई तो मेरा भाई मानिक असान फेमस है भाई नबस्ते भाई कर दो कर दो मैंने इसे जानकारी दी अगर लोगों को पता चलेगा तब तो मेरी घटिया घड़ी कर देंगे यह तो खुदी फस गया गरण टकने से बढ़ जाएगा मनने दो कि यह जाने दो जाने दो इसे हाथ क्यों छोड़ दिया टाइम क्या हो रहा है दस बच रहे है करेक्ट टाइम बताओ दस बजने में दो मिनिट चलो रहे चलो चलो ऐसी जाएंगे तो क्या बोलेंगे यही के मदुराई के मनिवासन की लड़की को लेकर चला गया और अब मदुराई के मनिवासन की लड़की को उठा करने कर चला गया इस पानी में कोई याता तो करण देता है और उसे तो कुछ नहीं हो रहा है हुआ है यह बाई गाओं में नौ से दसके बिज बिजली नहीं रहती उफ उफ देख क्या रहा है जाओ पखलू उसे सुपर्ब इस लिए वो लड़की को लेकर चला गया मानना पड़ेगा बहुत दिमाग से काम किया उसने चलते हैं हां लेकिन तो मझे याल से कैसे लेकर जाओगे सबस्क्षान के सबस्क्राइपे काम किया जाओगे कराओगे गढदूरें चर्टरपए्पेजैने ल्ड़ेजैने जाओगे भाई इसी लड़की को लाने के लिए बोला था अर्य हां यह तो मनिवासप की लड़की है उसने जैसा बोला कर दिखाया है है चाल रहे नागा नागा मदुराई में फोन लगा मदुराई में फोन लगा और पता कर क्या चल रहा है नेता जी की लड़की को ठाकर लेगा और तुर टीबी देख रहा है कि लड़की के लिए हम पूरा का पूरा मदुराई चला देंगा है चलाओ उसको फोन कर शिवा को फोन कर लौट स्पीकर में डाल अधर जाएंगे तो पैर काटेंगे ज्यादा बोलेंगे तो जीप काटेंगे लेकिन ऐसा तो कुछ वह ही नहीं और वो तो सबके सब बेवकोफ है डेविड भाई वही पुरानी तलवार वही पुराने हतिहार लेकर वही पर गूम रहे हैं वो लोग बस, टायंट, रिलवेश, ट्रेशन, हाइवेश, सब जगा चाम लगा कर रखा है लेकिन एक बार भी नहीं सोचा कि मैं अधरो प्लेन से भी तो आ सकता हूं अर्व लड़की कहा है लड़की मेरे हाथ में मेरे घर की शाधी तेरे हाथ में एक घंटे में पहुचकर फोन करत जो, टेक केर सुपब चले अब यहां से कहां जाएगी तू? बाप का किया हुआ पाप, बच्चे ही भुगतते हैं और उनका कर्ज भी साथ आठ साल पहले जब तू और तेरा बाप पैसे लेने आये थे तब देखा था बहुत खुबसूरत दिखी मुझे और अब बे तू ऐसी ही है यह बता यहां से कहां जाएगी तीन बार भागने की कोशिश की भाई, मौल के सारे लोग अमें ही देख रहे थे अब उठकर जल्दी तैयार हो जा पापा, हाँ बोलू पापा, हाँ वहीं परों ठीक है देख कर बताता हूं आज रजिस्टेशन था ना वो आप थोड़े बीजी थे ना भाई इसलिए हाँ भाई बोल, अभी कहाँ पर है तु? वहाँ पर सब ओके है ना और शादी पूरी हुई? हाँ शादी यहाँ पर हो गई है, अभी अपने बागे के रस में चल रही है, अभी टेंचर की कोई बात नहीं है यहाँ पर सब खुश है पर तुझे मिस कर रहे है, जल्दी आ जाना याद, ठीक है? दूसरा कुछ पंगा तो नहीं है ना? कुछ नहीं रहे, सिंदिल अपने सिल्वा भाई को देखने हॉस्पिटल गया है हाँ, और कविता? हाँ पापा? ए, शादी पूरी हो गए, इसलिए दिनों बहुत खुश है गाउ के लोग सभी चले गए हैं, आप बस अपने परिवार वाले बचे हैं इन सब कुछ राने दे, फिर बताता हूस डेविट की लोगों को ए, पागल! क्या हुआ बाई? तो दुबारा कुछ करने की सोचना मत, सब कुछ तरीके से हो रहा है, मैं देख लूँगा तू शांत रहा, समझा? नहीं यार, उसको इस तरह से नहीं छोड़ेंगे ए, डेविट कॉल कर रहा है, मैं तुछ बाद में फोन करता हूँ फोन क्यो बंद किया तून है? पकड़के कोयम बतूर आ गया हूँ, अभी बताओ कोयम बतूर में रहो या कुमबा कुलम में आ जाओं ए, तेरे जैसा एक भी बंदा मेरी गैंग में नहीं है, लेकिन तू जो काम मैंने दिया बिल्कुल सही कर रहा है फिरली मेरे पास और भी बहुत काम है, अच्छा एक काम कर उस लड़की को देविट भाई, सुनो, मुझसे गलती हो गई थी, जिसका भुक्तान करने के लिए, मैंने आपका ये काम कर दिया इसे के साथ अपने टील ओवर, उसके बाद आपका मेरा कोई कांटेक्ट नहीं होगा, समझ गए न? ओ, शादी होगे तो आवाज में अकड़ा आगई तेरी, कल मंडप में किसी एक को कार देता न, तो दूला और दूलन के घर वाली यही सोचते रह जाते कि आखिरा ऐसा हुआ क्यों, लेकिन अभी भी मौका चुका नहीं है, तू क्या अपनी बहन को विद्वा बनाना चाहत है, नहीं न, तेरी बहन सफेज साड़ी में मुझे भी मिल्कुल अच्छी नहीं लगेगी, सिचुएशन का फाइदा उठाना अच्छी बात नहीं है, अच्छा, अब तक समझा नहीं तू, तेरे जैसे लोगों की सिचुएशन से खेल कर ही तो हम सक्सस के रास्ते पर चलते हैं, डेवेड, जो लड़ाई के लिए हर बार इंकार करता है, उससे लड़ाई नहीं आती ह यह नहीं समझना चाहिए, बलकि वो किसी बड़ी लड़ाई के लिए तयार हो रहा होता है, अब मुझे बताओ मैं क्या करूँ, तो एक बड़ी लड़ाई के लिए तयार हो जा, एक बात और बोलता हो सुन ले, मधुराई से तो तू किसी तरह उस लड़की को उठा लाया, लेकिन अब तू जहां पहुंचा है, वो उस लड़की की मंगेतर की जगह है, यहां तेरी होश्यारी नहीं चलेगी, कोई मतूर में तू जहां भी कदम रखेगा, सिसी टीवी कैमरे से वो तुझे ढूर निकालेंगे, डेविड, बहतर होगा तू सिर्फ एडरिस बता, कि क पहाना है, इसका मंगेतर यहां रहता है कि नहीं, इससे मुझे कोई लेना देना नहीं, तू इसे यहां से लेके जा, बस मैं तुझे आदे गंटे में फोन करता हूँ, ठीक है? तुम्हारी बाते खतम हो गए? जानते हैं, अभी मुझे कैसा लग रहा है, जैसे तालाब की मचली को उठा कर समंदर में डाल दिया हूँ, छोटे से पंची को जैसे नए नए पंक आ गए हूँ, बहुत अच्छा लग रहा है, अब यह तुम्हारा हाथ पकड़कर सांसे रुख जाने तक भागने को तयार हो मैं, भागोगे क्या, सच में स्कुरूट हीला है, आपने जैसे बोला था मैंने बिल्कुल वैसा ही किया, मारी लॉक अप में मारा गया, उसका जीजा कल रिया हो जाएगा, यह बता तो इतना बोर क्यों कर रहा है, यह सब कितनी बार बताएगा, पर जो क्यों जे बताएगा ए्प हुए इतना अएग जि यह बताएगा, यह सुआअ में तो एतना तुमने बुलाया हां बुलाया तुम अपने पैसों से मुझे एक ब्रेस खरीद कर दोगे क्या हां खरीद लूंगा अधिर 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 इस खुम्भु कोलम वाले को फोन करना है उज़े मारने के लिए बहुत कमजोर रोग भेज रहा है वह अधिर गाड़ी रोक रहे है डेविड बै, आ रहा हूँ मैं आ ना, तुझे मैं भी देखना चाहता हूँ कमजोर आदनियों को क्यों भेजता रहता है तुझे कुछ हुआ नहीं न मैं डर रहा थे कि तुझे कुछ हो ना चाहे जरा समल के धीरे धीरे मैं तुस्से अपना बदला लेने वाला हूँ तुझे मैं तब तक मारूँगा जब तक मेरे कलेजे में ठंड़क नहीं पहुँच जाते तुझे अपनी काड़ी के पीछे बांग कर खीच कर अपने काउं तक ले जाऊंगा मैं भी यही चाहता हूँ आजा और ज़रा जल्दी आना गेम तो शुरू हुआ है और इस गेम में मज़ा आने वाला है हाँ हाँ आएगा जरूर आएगा तेरी शादी रुकवा कर तेरी मंगेतर को मदरही से उठा कर ले गया मेरा आदमी और तो कुछ नहीं कर पाया तेरे इलाके में कोई कदम भी रखता है तो तुझे पता चल जाता है ना जा जा तेरी होने वाली पीवी को लेकर वो घूम रहा है इस तमय कोई मतूर में तुझ में दम है तो उसे पकड़ ले क्या हुआ अभी केम में बज़े आ रहा है ना हाँ कहां जा रहे हैं बस अभी आता हुआ हाँ बोल सब निकल गए क्या आ सब निकल गया है लेकिन डेविट के लोग यही पर घुम रहा है वो सौरी बोलना था यह सब मेरी वज़े से हुआ ना उस दिन मैं पीने के लिए नहीं गया होता तो यह सब होता ही नहीं मेरे चकर में तू फज़ गया है ए पागल ऐसा कुछ भी नहीं है बस अर थोड़ी देर के लिए संभाल लेना उस लड़की को छोड़कर मैं तुझे दुबारा कॉल करूंगा ठीक है ना ठीक है भाई ओके हेलो ब्रदर यहां पर लड़कियों के कपड़ों के कोई दुखान है क्या वहां पर एक बड़ा मॉल है वहां जा सकता है थैंक्स ब्रदर वह मेरा है मता लगा क्या चल रहा है मदुराही में फोन लगा बोलिए दमाद जी शादी के दो दिन पहले ही निमंत्रन शुपवा कर पूरे गाउं और देश में बढ़वा दिया ताकि जो चुपा हुआ है बाहर आ जाए मैं जानता हूं ऐसा करने वाले कौन है उन्हें मैं देख लूँगा मैं आपको बुलाता हूं यह दमाद कौन से गाउं का है कोई बतूर मालिक अपने दमाद का नहीं मेरे दमाद का बताओ कुम्बक कोलाम हाँ डेविड है का है तू मरुक फिल्म मॉल में है है मैं एक गेम खेलना चाहता हूं पर तू कुछ और खेल खेल के मजी ले रहा है ठीक है वही मॉल के सेकंड फ्लोर पर एक कॉफी शॉप है तू वहीं रूप मैं तुझे वहीं बिलता हूं उस लड़की को मुझे सॉप दे और तू आजा हाँ ठीक है तू पहले जल्दी आजा कैसी लग रहे है ये ड्रेस हां कैसी है अच्छा नेक्स प्लान क्या है काफी कि अधिन दो क्या पच्छी दो कि अधिन बन हुआ ना तुम्हारा मेरे साथ कॉफी पीने का मन हुआ ना अच्छा बोलो और क्या हुआ नहीं तुम्ही कुछ बोलो ना मैं बोलू क्या मैं क्या बोल सकती हूं मेरा तो एक ही साइड है जैसे वॉल की पोस्टर का एक ही साइड होता है लेकिन मुझे लगता है तुम्हारी लाइफ में बहुत कुछ हुआ है तो तुम बोल सकते हो बोलो बोलो वो सब हुए बिना ही तुमने मुझे ढून लिया क्य यहां वो मैब हाँ हाँ पता है इतने निन थोड़ी ना खेले बठे रहोगे कितनों से प्यार किया मेरा नमर कौन सा है रुको रुको एक मिनिट एक मिनिट इतने लोग नहीं है ओके समझ गई ना मेरी बाद छोड़ो तुम्हारे पीछे कोई नहीं पड़ा किया है मेरे पीछे बड़े घर के लड़के पड़े हैं मला और किसके हिमत होती मुझसे प्यार करने की लेकिन हाँ कॉलेज में थर्ड एयर में दो तीन लड़कों ने ट्राइ किया था उसमें से एक तो मेरे पास कभी आया ही नहीं दूसरे ने मुझसे कभी आई लव यो ही नहीं कहा इन सब के लिए daring चाहिए होती है यह सब क्या प्यार करेंगे और भगा के मुझसे शादी करेंगे Actually, college में scene create करने में मैं बहुत आगे थी hot scene create किये हैं मैंने तुम भी सुबा तक देखना एक आज scene तर तुम्हारे साथ भी create हो जाएगा हाँ, बिल्कुल, क्या scene था चांस ही नहीं सूपब था अच्छा, अब तुम बोलो हाँ, बीच में बोलना नहीं हाँ बचपन में कुछ छटवी में चे साल के थे अभी बोला था ना बोलूं क्या रड़ी है छे साल के नहीं मैं जब छटवी में पड़ रहा था तब गाउं में एक लड़की थी वो बहुत सुंदर थी माला दीदी जे शिवा, अपना परमेश्वा टीचर सीरियस है मर जाएगा तो चार दिन की छुट्टी मिलेगी परमा टीचर मर्टी तो अच्छा होता ये लोग का हमेशा का हो गया है जब ही स्कूल से छुट के आते हैं तो ये ही खड़े रहते आपकी एक ताप नमस्कार कार करते हैं आज के कलेक्शन का आदा हिस्सा मुझे दे देना ठीक है इसकी वज़े से मेरी पढ़ाई का सत्या नाश हो जाए ये कंजूस तो एक रूपया भी नहीं देगा कौन से कलर के कपड़े पहनी होगी ये ले ये ले ए तेरी दीदी को बोलना लेटर पढ़ने के लिए उसे बोल उसे मैं बहुत खुश रखूँगा पहले रोना छोड़ दे और पैर दो क्या नाख के बाल जल रहे है सॉरी यार भैस चरा रहा था वैसे ही भाग क्या आ गया तेरा वाला लेटर पढ़कर माला दीदी हमें ट्यूशन से मार कर भगा देगी ऐसा क्यों तो क्या बीयर माला लिखने की जगा बीयर माला लिख कर भेजता है तू राइंतिंग मिस्टिक हो गया होगा ठीक है एगली बार सही लिखूँगा हैस चराने वाले को माला दीदी चाहिए मेरा बेटा डॉक्टर बन गया बैड़ी किसी की बात है लेजे क्या मनस्वामी खुशी में कुछ भी मागूँ है तो दे दोगी क्या अभी क्या दोगा खुद को बेज कर देना पढ़ेगा अरे तुम्हारा घरी काफी है दो जनम बैट कर खा सकते हो क्यों रेशिल्वा घरी जब तक डूपता नहीं जमीदार कुछ है नहीं मिलता पढ़ने गया तो घर के काखजात गये डॉक्टर बनने तक घर भी चला गया पर मुझे अफसोस नहीं मेरा बेटा डॉक्टर तो बन गया तुम तो जरूत से ज़्यादा खुश हो रहो भाई महारो जैसे राजा बन गया हो हमारे राज में पहले नंबर पर आया है मेरा बेटा और इस गाउ में पहला डॉक्टर है मेरा सीना तो फूले गाई ना तुमें और पूरे गाओं को अब यहीं बचाएगा चलता हूं चलता हूं डॉक्टर बेटा जी ससुल जी बेटा डॉक्टर बन गया मेरा बहुत खुशी की बात है अपने बेटी को बुलना यहां में बड़ा सा हॉस्पीटल बनवादे बोल देते हैं अरे डादाची डादाची सब को चौकर क्यों दे ले और भाई डॉक्टर बन गया ना यह ले यह ले तुभी ले बाई भाई हमे यह लो तुम्हारे लिए क्यों अरे लो ना यह माला को दे देना क्यों भाई तुम भी सोचा था इस पूरे गामें तुम ही अच्छे हो पर तुम भी वैसे ही निकले ए मनस्वामी यह देख तेरा डॉक्टर बेटा क्या कह रहा है गाए को माने वाली सुई लोगों को लगा इस डॉक्टर ने पेपर पर क्या दवाई लिखे जरा पढ़ना इसमें तो कविता लिखी है कुछ समझके नहीं आ रहा हूँ डॉक्टर है ना इसलिए कुछ भी लिखा होगा ला इधर दीदी दीदी यह वेस्ट पेपर है इसे अच्छे से साफ कर देना यह लोग लेटर देते इससे हमें कमाना नहीं है समझा क्या वरना दस रुपे के लिए शिवा ने अपना प्यार दान में दे दिया ऐसा पूरा गाव बोलेगा ए चोड़ना इतिहास बोलेगा रे चाहे कुछ भी हो जाए आज तो अपने प्यार का इजहार करेगा यह गाव करना हम लोग ट्यूशन पर मिलते हैं ठीक है चलो आज मैं बोलूंगा नेजर से नजर मिला के तो कुछ भी करके आज बोली दे स्यूब कर गाव बोले खर गलोंगा तो कुछ देरूंगा टिर भी है है एक वर्काउट हो रहा है हो रहा है तु देख तु देख तुझे देख रही है यही ठीक समय है इमस्चे जाकर बोल बाकी सब मैं देख लता हूं जा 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 माला देदी, कुछ बोलना चाता हूँ क्या है? क्या बोलना है? माला देदी, I love you क्या है? कुछ भी तो नहीं क्यों हसरे हो तुम लो? हाँ छोटे, तु बोलता रहे माला देदी, I love you हस्ता बंद करो तुम लोगों में किसी में ऐसा बोलनी की हिम्मत है क्या? मेरा भाई क्या बोल रहा है? वो बोल रहा है कि माला देदी, I love you मेरा भाई अपने देदी से इतना प्यार करता है है ना बाबू? आजाओ अरे, आजाओ ना मेरे छोटे बाबू आजाओ बहुत बदमाश हो गए हो नहीं मारूँगी, बैठ जाओ क्यों दीदी? सबको तो मारती हो, मुझे क्यों नहीं मारती? सबको डारती हो, मुझे तो नहीं डारती मुझे देख देख कर हस्ती हो और मचे होमवर्ग भी नहीं देती क्यों तीटी गाओं के सारे आवारा लड़के तुमसे प्यार करते हैं मैं क्यों नहीं कर सकता इस गाओं में सिर्फ तुम ही हो जिससे मैं बहुत प्यार करती हूं मैं भी अपने भाई से बहुत लव करती हूं कि पहले कि बेटियां आवाज नहीं उठाते थी और आज तुझ में इतनी हिमत आगी कि तुम से पैस कर रही है ये कितवा गाव है पिताजी जहां तक मुझे पता है ये पाचवा गाव है आप क्या करते हैं पता हैं फिर भे मैं आपके पीछे-पीछे आ जाती हूँ लेकिन आप मैं नहींवाग सकती बीति क्यों रो रही हो तुम लोग यह क्या कि रहो जाओ जाओ निगोए हाँ से घुस अब करशा बढ़ गया है तो फिर से गावादल रहे हैं ना सही का न यह समय तेरी शादी के लिए करो आइसी शादी मुझे नहीं चाहिए मेरा आपका मेरे बिना कोई नहीं है इसी का में रूपते है पिताजी देखिये वो शिवा को को छोड़कर गाने का मन नहीं कर रहा है सब पताएं मुझे अब दोीधा थें बीसी कर दिन हो गये है कल कर्जदार हमारे दीदी क्यों रो रही हो दीदी ऐसे शीवा यह लेटर शेलवा को दे दे ना तो क्या तुमने मच से प्यार नहीं किया तुझे कैसे समझाओ शीवा तुम मेरा भाई है मैं तुझे बहुत प्यार करती हूँ हुई है थीदी मैं दे दूंगा तुम रो मध लेटर शेल्वा भाई यह को देनां ना सब्सक्रा एथ 시द्स मालती हरे अगे के घर पर और तुम भूल गया क्या आसी पर हम यह रों की पिच्चर आने वाली है हम नहीं जा रहे चल चल बहुत मज़ाएगा आखिर वही हुआ जिसका प्राइब कर दो चाहिए जोड़ दाने प्राइब का है तो बहुत को प्रीजी लात हो रहा है प्राइब को घर के सारे बर्तमों फेक रहे हैं चलो प्राइब यह सब क्या है प्राइब क्या है। कि कोशिश कर रहे हैं कि छोड़ों कुझे अरे मेरी बात है अच्छा को एक आदमी को मिलके सब लोग मारे शर्म नहीं आती है दिमाग है कि नहीं क्यों इस आदमी को इतनी बेर हमी हमारा पैसा डूब गया इसलिए तुम लोगों पैसा चाहिए ना मैं देता हूं उठाओ भाई उठाओ इसे तुम शूड़के यहां क्या कर रहे हो ज़लो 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 जब में है डॉक्टर बना फिरता था अब पागल हो गया है उसके बाप की लाश यहां पड़ी है और वह वहां खेत में बैठा हुआ है हुआ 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 है दो थे अपर फिरत्व को बिच्छ शीवा इस वह फिर आपकुछ बोली क्या है माला तुछ से कुछ बोली क्या? कुछ है? कहा गई? मुझे बोले भी ना चली गई? उसने तुझे कुछ नहीं बताया? अज से कैसे गाया वह गई वो? थो जाना था, तुमेरे साथ जाना चाहिए था न? मैं उसे लेके जाता, कहा चली गई वो? गाहो वाले सब बुझे माहर रहें, कहा गई वो? कहा चली गई वो? हे, माला कहा गई? कुछ बोली क्या? तुझे कुछ पता है क्या? ए शिवा, ए शिवा, बोलना, ए शिवा सुन तो, तुस तो बता के जा, शिवा, शिवा शिवा माला दीदी ने लेटर में क्या लिखा था मुझे नहीं पता उसे खोल कर पढ़ने की दिल में हिम्मत भी नहीं थी शेलवा भाई ये शिवा जो बहुत महनद करके डॉक्टर बढ़े थे वो मेरी वज़े से पागल होकर रोज रोज मेरे खर के पास खड़े होगे अरे श्टुन शिवा तुमने बाप किया उसका पश्चात आप करने के लिए तुम प्यार करने वालों को मिलवाते हो नहीं देखो अभी हम बातें कर रहे हैं अचानक एक लड़का आकर कुछ दो भूग लगी है ऐसा कहता है और हम लोग कुछ नहीं ऐसा कहकर भगा देते हैं वो थोड़ी दूर जाकर बेहोश होकर मर जाता है तब कैसा लगता है अरे रे दस रुपे दिये होते तो वो बेचारा कुछ खा लेता लेकिन हमारी वज़े से मर गया तब कितना गिल्टी फील होता है ना ये भी ये भी एक तरह का गिल्टी है अभी उसी जगापर एक लड़का भूका खड़ा है क्या करेंगे तब हम लोग अपने हाथ का खाना उससे दे देते हैं और अभी खाले रात को खाले या कल खाले ऐसा बोल देते हैं और फिर अपनी गल्दी क नहीं करता है अच्छा लगता है माला दीदी और शिल्वा भाई के साच अच्छा ये बाते छोड़ो मुझे छोटे शिवा से मिलना है मिलवाओ ना वहां देखो बच्पन वाली माला दीदी है वहां वह देखो नहीं भरती वह माला दीदी नहीं है वह कोई और है तुम कैसे जानती हो माला दीदी को हां मैं उन्हें नहीं जानती लेकिन जैसे ही मैंने माला दीदी का नाम लिया तुम में एक बेचे नहीं दिखाई दी मुझे तभी मैंने छोटे शिवा को देख लिया मैं 100% कंफर्म्ड हो कि तुम अब भी उनसे प्यार करते हो भारती भारती वह दीदी है यह अंग्रेज लोग मम्मी पापा भाई बहन यहां तक किसे चीज को भी बोल देते हैं लेकिन हम जिससे प्यार करते हैं उसी को यह सेंटेंस बोलने की हिम्मत करते हैं अरे लव तो वो है जो बच्पन में मैंने माला दीदी से किया था कितना विश्वास था उनका मुझ पर लेकिन मैंने तोड़ दिया और इससे लिए तो मेरा विश्वास भी नहीं तोड़ोगे हर बार मैं किसी न किसी को खो कर जाता हूँ लेकिन इस बार चेलियन के लाश लेकर जाओंगा और अगर उसने मुझे टपका दिया तो तुम सब वापस लोट जाना समझ गए? तुम्हारे बुलाने पर बिना कुछ सोचे समझे मैं तुम्हारे पास आ गई इसलिए तुम मझे पागल मत समझना मैं कोई गलत फहमी लेकर नहीं आई हूँ मझे तुम पर भरोसा हुआ इसलिए आ गई हर लड़के के मन में कोई ना कोई लड़का होता है जिसे वो पसंद करती है और यही सोचती है कि वो उससे कब मिलेगी दुनिया वाले बोलते हैं कि लड़के को देखते ही लड़का पसंद कर लो अरे एक बार में ऐसे कोई भी पसंद नहीं आता इतना हसान नहीं है फिर भी हम बिना शकल देखे पसंद कर लेते हैं, जो गलत है, क्योंकि दिल के अंदर तो कोई और है, जब मैंने तुम्हें पहली बार देखा तो तुम मुझे पसंद आ गए, याद है तुमने एक बुज़र्ग अंटी की शादी करवाई थी, उससे जाद एक लड़की को क्य कुछ म्या चाहिए उसे इंप्रेस करने के लिए, तुम्हें आधा ना वो शादी। कौनसी, कौनसी शादी, मेरी जितने भी फ्रेंज्स हैं, उन सब को वो शादी आध है. खुछ भी कर लो, वो शादी भूलने इं सकति, तुम्हें याद नहीं, मैं बताओं? हां? हां। क बताओ ना, मेरी एक फ्रेंड की शादी थी जहां मैं वक्त पर पहुँच नहीं पाई, इसलिए उसकी शादी के दो दिन के बाद उसके कुम्ब कुलन के घर पर मैं उससे मिलने गई, जहां मैंने तुम्हें फर्स टाइम देखा, बात तुम्हारे बारे में, उस शादी के बारे में, मैंने सबको एक एक बात बताई, तुम्हें तो मैं ढूनते हुए आने वाली थी, लेकिन तुम ही आ गए? क्या है, कि हर माबापको अपने बच्चों पर शक होता है, कि वो कुछ ना कुछ गल्ती कर रहे हैं, लेकिन तुम्हारे माबापको तुम पर पूरा भरुसा है, कि तुम जो फैसला लेते हो, सही लेते हो, तुम्हारी खुशी सेलिब्रेट करते हैं, कौन क्या सोचेगा इसकी उन्हें परवा नहीं, सोचने दो लोगों को, उन्हें तुम पर कोई शक नहीं, तुमने अपने सबी दोस्तों को हमारे बार में बताया ना, सब को छोके है ना, मैंने सोचा था कि मेरा सपना एक दिन जरूर पूरा होगा, और वो हो गया, तुम मुझे मिल गए, जब देखो तब तुम मुझे खीच कर ले आते हो, फर्स्ट टाइम पकड़ा था, तो गाउ में छोड़ दिया, सेकेंड टाइम पकड़ा था, तो स्टेज पर छोड़ दिया, थर्ट टाइम पकड़ा है, अब मैं तुम्हारे साथ रहूँगी, इस पार छोड़ कर कहीं भाग मत जाना, तुमने, अब तक मुझे वो नहीं बोला, बोलो ना, I love you, मैंने सुचा था, तुम्हारे बोलने के बाद बोलूगी, तुम्हारा फोन बज़ रहा है, एक मिनिट, फोन आया है, बात कर दो, बोल डेविड, मैं आच चुका हूँ, पलट के देख, फोन नहीं उठा रहा था, तो सोचा तेरा हाथ काट तो, लेकिन तुने मेरा काम सही किया, इसलिए छोड़ दिया, अब जा, जा के अपनी बेहन को समभाल, डेविड, वो लड़की मुझे पर भरोसा करती है, प्लीज, प्लीज, एक ही बात तुझे कितनी बार समझाओ, अगर यहां से नहीं निकला, तो मंडप में लाश ही गिरेगी, चल निकाल, डेविड, प्लीज, डेविड, मैं तुझे बूल रहा हूँ, डेविड, हाँ मन्नू, ए सुन भाई, वहाँ पर कोई लफडा हुआ है क्या, येलो बैलेंस खाने का, ए यहां पर डेविड की लोग पापा को क्या, खड़े है, डर लग रहा है यार, चल निकाल, सुनना, हालो, भाई, क्या कर रहा है, मेरी आउज आ रही है, ए भाई, क्या हुआ, नहीं, ठीक है, बैठो, टेन मिनिट्स रेस्ट रूम जा कर आता हूँ, टेन मिनिट्स रेस्ट रूम में क्या करने वाले हो, आच्छा, ठीक है, जा, शिवा, कुछ नहीं, जा कर आओ, कैना हुआ मैं क्या कर ठीक है, में दीक है भाई, आपक्षड़ लेक है, मैं खेले कर दे हो, आओ, पिस का कि Caesar, Grey neon, इंय आप, इंय एpassen़, भाई, थ닆 पो आहले है, ऻले हो, पो देक है, ऊ creatanut है, जा है है, ए् आछिया कर दीक है, एंप मैं कितंग है, झाल झाल आप सब शिवा के फ्रेंज्स हैं क्या बैठिये ना मन्नू मेरी लाइफ में मैंने तुबारा गल्ती कर दी तुठीक तो है ना तेरी ऐसी आवास सुनकर मैं परेशान हो रहा हूँ वो जो लड़की थी ना वो मेरे भरों से पराई थी और उसे मैंने धोका दे दिया क्या बोल रहा है तू मेरा और डेविड का क्यों लफड़ा हुआ मैं मदुरा ही क्यों क्या लड़की को किसले उठाया और उसे लिकर मैं क्यों क्यों बतुरा गया वो क्यों मुझसे इता प्यार करती है क्या वो तुसे प्यार करती है यार यह सब कुछ मेरी ही life में क्यों हो रहा है ? कर दो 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 कर इस प्रोब्ले में हूँ यहां कई पोलिस वेशन है तो बुझे पहुंचा दीजे प्लीज प्लीज पताईए समझ मैं मैं सच में बहुत बड़ी मुसिमत में हूँ मेरी मदद कीजिए प्लीज साब प्लीज प्लीज मेरी मदद कीजिए कि वैश कीजिए में बहुरोई र ρी मेरी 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 इन सारी क्यी वभysz। मेर fought शसक्यीजर कीजिए प्लीज साट प्लीज से कारा σकतत्य highness इतAPत अम्हें जता मेरी मेरी ड este véritZ लовые मेरी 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 में स्किक layering अबस कीज सारी इंसे ततो थ्लीज से और्न फ्लीजी अ कर र जो झाल खड़ झेड़ शिम झाल हुँ प्येन और हुँ खाल खुब नहांता है जोई! जोई यह जाएगे चल आजा कौन हो तुम हाट छोड़ा मेरा मेरा बॉइफरंड यहीं पर है उसने ऐसे तुम्हें देखा ना तो तुम्हारी फिर खेर नहीं तुझे मदरई से लेकर आना और यहाँ पर छोड़ना इतना ही काम था उसका उसका खतम हमारा शुरू चाल वेट तो कर अभी वो आएगा वो नहीं आएगा टाइम क्या हो रहा है इंदस करेक्ट टाइम बता वो आपी आएगा चाल वे आच्या कर रही है वे चली से पकड़ते हैं है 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 तुम इतने सालों से कहां थी दी मैंने कहां कहां नहीं ढूंड़ा तुम है तुम यहां पर कैसे आए मैं यहां पर अपने परस्नल काम से आया हूं दीदी और अच्छानक तुम्हें देखा तुम यहां केसे आए दीदी शिल्वा शिल्वा केसा है इतने सालों से तुम्हारी यादों में मर रहा है वो अभी भारती के बास भी तुम्हारे बारे में बात कर रहा था मैंने बोला तो वो पूछने लगे तुम्हारी माला दीदी कैसे दिखते थी उसके बारे में बता हो ना कौन है भारती बे वज़े कह रही है आएगा आएगा वो नहीं आने वाला अब आएगा तेरा मंगेतर क्या अरे सोचा था तुम मर्दों की तरह लड़ाई करेगा अपने डिफेंस में लड़की को आगे कर दिया सासूर जी कैसे है मुझे तेरे सवालों का जवाब देना है पर उसे सुनने के लिए तो जिन्दा नहीं रहेगा आजा हाथ में चाक्यों क्यों रखा है मेरे गले पर रखना वो आएगा तो सामने खतर्नाक सीन लगना चाहिए ना चल्रक्ष् सकतके प्रण़ित ही लग तो अबसक्ता that कि नव 바로 क्यों चुल्ड़间 कि अबसक्ता ilot मैं कि वन्य सुन्य अबसक्ता आप्स मताव से अउनने नाप भाओ, आप रशाओ, अरव जाओ, आपने नाप जगा हुआ I love you ऐख अगम आपनद को की जो जो को जो को शाद लिखाता है दो कशीनों के वो थेल का कना समयजमाने आता है सुने की जो की बढ़ाओं को जो में आप चलो चलो वो रखश्ट लार हिर लार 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 लारिवब लार है खज़ बखूचर के बख़, मॉशर के बख़ूचर के शश्साफ झाल झाल जो जो झ। कैंगा कि बाता हुआ कि थे का इस्ट जाओ टूंस झाल कि अज़ादोद्ग स्टेजिट झाल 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 देख लिया, उस दिन बोल रहे थे ना, यह शेर नहीं बिल्ली है पैदा होते समय दोनों एक जैसे दिखते हैं लेकिन उनके शिकार करने के होनर से पता चलता है कि वो बिल्ली है या, शेर आयो के बेबी, लव यू बेबी भागेंगे क्या, चलो चलते हैं आओ दीदी, नहीं शिवा, मुझे अजीब सा लग रहा है, आपको शेलवा भाई को देखना है या नहीं देखना है, तो चलो अरे, रुप जाओ, क्या करें हो, पहना रहा हूँ ना, तुम मेरे साथ मजाग कर रहा है, मैं रूसे कितना बढ़ा हूँ क्या बात है, सिक्स पैक्स रखे हो, जेंबियम जाते हो क्या, यह मेरी शादी थोड़े ना है, बहुत बढ़ी है, यह तुम लोग क्या देख रहे हो, अभी बताता हूँ, शिवा ने बुला है, तुम्हें तयार करने के लिए, शिवा कहा है, किदर है के शिवा, यह कब से मुझे सता रहा दे, जरा डट बिना मुझे बताया, कहां चली गए थी तुम, पता है, गाउवालों नो मुझे कितनी बेरहमी समा रहा, मेरे पिता जी गुजर गया, एक बार बोल के जा सकती थी ना मेरे शादी को छोड़कर कहां चला गया था तू, आयका हैगा, बोलकर नहीं आया ना, उसे भी बात मत कर जा तू जादी बहन है, सौरी, सौरी, कैसी हो, शादी अच्छे से हो गई ना, और बेटा शीवा, सौरी पापा, सौरी किसलिए, यह क्यों, कुछ नहीं पापा, ओके है, जिस काम से गया था, वह पूरा हो गया, ना, हो गया, सुनिये, सौरी जीजो आनी पाया, सुनिये ना, सब ठ माला से शादी करेगा, अरे बता करेगा, यहाँ पर मंगल सुतर देखा, मेरे लिए है क्या, तेरे लिए, शादी करेंगा, हमारे शादी होगे, तुमारे साथ लड़ाई करने के लिए, वो सेट की बेटी लेकर आया है, देखना है, कहीं तुम पर बाहर ही ना पड़ जाए, मा पिता जी जो होते हैं, वो हमें इस तुन्या में लेकर आते हैं, पर पूरी जिंदेगी साथ नहीं निभाते, और फिर यहाँ पर जो रिष्टे बनते हैं, वो भी हमारे साथ जिंदेगी बर नहीं रहते, लेकिन तु मेरे साथ आखिर तक रहेगा ना, माला दीदी, जो बात मुझे कहनी चाहिए, वो बात आप कह रही हैं, बिल्कुल रहूंगा, तुम्हारे सारे सवालों का एक ही जवाब है, मैं मेरी माला दीदी से अब भी बहुत प्यार करता हूं, I love you माला दीदी, रोना नहीं, नहीं रो मत, अब से खुश, बस खुश रहना, क्या करने वाले हूं, पार क्यों रहा हैं असे, शीवा, शीवा, मदुराय के बड़े निता की लड़की को कोई उठा के लेकर आया है, वो ट्रग भरके अपने आद्मियों को यहां लेकर आया है, जल्दी कर भाई, हाई, पापा को तुने नहीं बताया ना, इसलिए वो गुस्से में है, अगली बार भाग के जाएगी ना तुम बता के जाना, भारती, यह तुम्हारे पापा है ना, बाच्चित करके खतम करो ना, प्लीज, ए, मजाक है क्या, दूसरे प्यार करने वालों को जान पे खिलकर मिलाते हो, जब खुद की बारी आई तो अपना कदम पीछे आट आ रहे हो, जाओ, मारो, इन सब को हमारा प्यार दिखाओ, जैसे बाकी लोगों को मारते हो, वैसे ही इने भी मारो, जाओ, यही है जो आपकी बेटी को उठा कर ले गया था, जब घर पर कोई नहीं था, तब हमारी बेटी को उठा कर ले गया था, इसे बताओ कि हम कौन है, टू मिनिट साथ से, लिस, आपकी बेटी अड़ से, लिस,